यार 40 की एज में बिजनेस कौन सोचता ऐसे अच्छी जॉब है करियर सेटल है सब कुछ सही चल रहा है और बच्चों की तरफ कौन द्यान देगा फिर दो दो बच्चे है उनकी पड़ाई उनका करियर अरे लॉस भी बना लिया पहली साल में एक लाग का इंविस्मेंट करके से लोस और करो मनमानी और करो बिजनेस आप वो महिला है जो एड़ देज ऑफ 30 35 40 45 यह सोच रहे हैं कि भाई बस अब कुछ नहीं हो सकता नहीं अपने सपनों को पूरा नहीं कर सकते तो यह गलत फहमी दूर करे इस वीडियो को देखे अगर आप में कोई भी हुनर है जैसे मान लीजिए आचार बनाने से लेके सुई धागा चलाना यह अपना कोई सपना है जिसमें आप सीख के आगे बढ़ना चाहते हो तो यह वीडियो देखें यह वीडियो आपको उसमें साथ देगा और उसको बिजनेस बनाने के लिए आगे बढ़ाने के लिए जरूर से हम कहेंगे कि अगर 12 में बच्चे को अच्छे माक्स मिले है तो उसके इंजिनेरिंग करना जरूरी है यह हमारा ही फामिली सोच रखते हुए हम आगे बढ़े इंजिनेरिंग किया मास्टर्स के लिए आगे बढ़ना था तो परिवार में पापा की लाडली बेटी भाई की बहन सब कुछ बहुत अच्छे से था कोई चालेंजेस नहीं थे बच्पन बड़ा प्यार में भाई बहनों के बीच में गुजरा मन चाहा हस्बिंड मिला वह भी कोई स्ट्रेस नहीं था सब कुछ सही से जा रहा था लेकिन दोनों फामिली बिजनेस बैग्राउंड से खुद का कुछ करना था फामिली बिजनेस जॉइन नहीं करना था तो खुद की शुरुवात भले छोटी से भी क्यों नहों पर अपनी अपनी करनी थे हो सकता है कि मेरी पहली सालरी जो मुझे मिलने वाली थी या मिल सकती थी उससे तो मेरे घर में जो बंदा काम करा उसको जादा सैलरी हो सकती थी बट फिर भी इस सोच को बाजू में रखते हुए इस हिचक को बाजू में रखते हुए घर में सबको मनाते हुए हम कहेंगे पैरेंट्स को भी इनलॉस को भी बड़े भाई है मेरे जो मेरे लिए बहुत-बड़ा सपोर्ट सिस्टीम रहे मेरे मनाते हुए एक खुद की छोटी सी हिसा ही शुरुवात करने थी शुरुवात की जॉप के लिए पूना है हम लोग पूना सेटल होने की बात हो रही थी और तब बड़ी खुशियों से हाथ में एक छोटा बच्चा आया मेरी बेटी अब ये बेटी इतनी छोटी हम इतने प वो प्रियरिटी है ये सब के चलते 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 हम बहुत लंबा नहीं खीचते हुए इसको हम नासिक आये नासिक में करियर की नहीं शुरुवात करेंगे सा सोचे बाइ चॉइस टीचिंग प्रोफेशन चूज किया क्योंकि बेबी चोटा था ज्यादा टाइम दे सकते थे टीचिंग मेरा वैसे भी अच्छा पैशन था कॉर्परेट जॉब से डिरेक्ट अकैडमिक जॉब में शिफ्ट हुए टीचिंग में आये जब टीचिंग में आये तो काफी सारे नए नए चेंजिस थे खुद नई चीजों को पहले सीखना था ये सब करते हुए नई जनरे के साथ जजबा लेते हुए हसी खुशी उसमें ग्रोथ करते करते काफी साल हो गए लगबारा साल तेरा साल टीचिंग में बीते जब चालीस की एज तक पहुचे अब तब तक तो दूसरा बेबी भी हात में था काफी चालेंज थे फैमिली सही से सब चल रहा था ग्रोथ अ कि एक दिन मन में आता है कि अभी बड़े नजदीकार है और फिर एसा मन में एक लगा कि अभी 40 की एज में भी कुछ नया नहीं शुरूआत किया तो कप करेंगे फिर घरवाले सपोर्ट करेंगे कि नहीं करेंगे और मैं आप लोगों को बताना चाहूं कि कितना फैमिली मतर करता है इन सब चीजों में कितने दोस्त हमारे साथ जुड़े वो हमारे decision making में support करते हैं तो 40 cross करने के पहले husband से बात की कि आराशिश अभी रुकना चाहते हैं अभी कुछ और करना है अपना business को start करना है तो उन्होंने कहा करो उन्होंने एक बार हिजक नहीं दिखाई मेरे पापा तब नहीं थे तो इन लॉस थे ससूर जी से बात की he has full faith on me और उन्होंने कहां ठीक है न बच्चा समझ लिया है इतने अच्छी salary की job आज चोड़ना चाहते हो और अपना business करना चाहते हो तो सोचा तो होगा आपने करो आप पर कुछ लोग ऐसे भी थे family में दोस्तों में वो बोलते थे अरे पागल हो गए हो क्या इतनी अच्छी job छोड़के कोण अभी वापिस zero से शुरू करता है जो चल रहा है वो बहुत अच्छा है इसी में आगे बढ़ो इसी में करता है पिर बात की कि अब उसी दिन डिसाइड किया रेजिगनेशन दिया जबकि वो जर्नी बहुत अच्छा था बहुत हैपी गोइंग था अब नहीं शुरू आतकनी है अपना बिजनस करना है अपने बिजनस से शुरू करना है तो क्या कर सकते हैं वहां से सोच शुरू थी सोचा कि काफी स्टडी किया था बिंग आइज इन टीचिंग प्रोफेशन बिजनस और मानेजमेंट एडूकेशन में थी में पढ़ाई एकेडमिक्स के रोल में थी तो यह सब करते हुए नहीं अपने बारे में खुद अपने आपको डवलप किया अपने आपको तीन मह महिने दिये और शिक्स मन्स के बाद एक अपना फर्म स्टार्ट किया जिसका नाम है डवलेक्स कंसल्टन प्राइवेट लिमिटेड इस कंसल्टन सी फर्म के थू हमारा में मोटिव था कि हम जो भी बिजनस कर रहे हैं या करना चाहते हैं उनको सपोर्ट सिस्टेम देंगे की इतनी सारे स्कीम साती है वो उन तक पहुचाएंगे उनको funding के difficulties से उनको दूर करेंगे marketing के लिए support करेंगे और ऐसे जुडा जुडाव करके सारे experts को अपने साथ connect करके consultancy firm के शुरुवात हुई, शुरुवात हो गई लोगों को support करने की, यहाँ पे भागो, नया business, at the age of 40 enter करना, बहुत भागना, नया नया business है, पास साल तो इस business को देने पड़ेंगे, इतनी सारी चीज़े सोच रखी थे, भागते रहे, करते रहे, और जब साल खतम होने को आया तब realize हुआ, कि यार हमने तो loss बनाया है, जैसे एक लाग की investment से शुरू किये हुए business ने, आज loss making पहला साल loss बनाया, तो बहुत बुरा लगा यार, साल भर भागते रहे, काम करते रहे, loss बनाया, मन में सोचा कि यार गलट decision हुआ क्या, पूरा तो plan कर लिया था, पूरा तो structure design किया था, सही से तो सब कर रहे थे, फिर क्यों ऐसा हुआ, मैंने का लगबक 50,000 से 55,000 तक का salary आता था, वो छोड़के, जीरो से शुरुवात की, at this age में, काफी लोग बोल रहे थे, क्या ही कर रहे हो, यार, अच्छी salary है, सब अच्छा चलता है, तो तुमको कुछ अलग ही सूज रहा है, अपना कुछ करने का, पर फिर भी, कुछ करने की चाहत तो थी, कुछ नया तो करना था, उसमें business profession ऐसा चुना, कि जिसमें government offices के साथ काम करना था, continuous travel करना था, और इन सब के चलते बहुत कम, जो business मैं करते हूँ, business consultancy का, इसमें बहुत कम महीला है, जो government schemes और इ कब काम करोगे, कितना जाओगे, हम छोटे से संगमनेर से लेके नासिक तक के, छोटे टाउन में थे, सारे government offices, schemes implement होती है, बॉम्बे में, पूने में, डेली में, इतना travel करोगे, बस ये भागते-भागते, इतनी मेहनत करके, year end में पता चला, तो loss, अब क्या ही करे, तो घर बड़े ही नाराज से, बहुत डी मोटिवेटेड, दादा जी से मिले, मैं बोलती हुना, ये बड़े लोगों के पास उनका अपना अनुभव होता है, उनकी अपनी एक सोच होती है, तो उन्होंने तब समझाया कि देखो बच्चा, कि अगर, मतलब हम कहते हैं, अगर स्वर देख वाओगे, तब पता चला, कि या ठीक है भाई, ये कि तो साल हुआ है, खुद को दिया, खुद को लर्न करवाया, खुद एक्स्प्लोर किया, इसके आगे अभी नई से वापिस शुरू करेंगे, और फिर जो काम बढ़ाया, फिर जो काम किया, जो टीम साथ बनी, जो प्ले साल ही बनाया, लॉस तीस पैतीस हजार का, जिन्होंने लॉस के बारे में सुना, वो वापिस बोलने लगे, भई क्या ही है, कौन करता ऐसे, साथ हजार तक की सालरी की नोकरी थी, वो छोड के, क्या किया, तुम लोगोंने, क्या ही करते हो, यह सा कोई डिसीजन लेता ह हम तीन या चार दिन में ही कवर कर लेते हैं, मेरा अगर महीने की बिजनेस की बारे में बात करो, तो हम 10 या 12 लग का मिनिमम बिजनेस तो महीने का ही हो जाता है, तो शायद मुझे ऐसा लगता है कि वो एक बार का सैक्रिफाइस कहीं पर रुकने का, अगर उसको जस्टिफा ही था कि नए से शुरुवात करेंगे, तो काफी दिक्कते आएंगी, काफी मुश्किल आएगी, तो फिर क्या डरना, लेकिन अगर खुद पर भरोसा है, तो एक दिन ऐसा आएगा, कि सब मुढ के कहेंगे, हाँ तब जो डिसीजन लिया, तब जो सोचा, वा सही करके दिखा है, बस इसी के लिए पहल तो करें, शुरू तो करें, हम जब बिजनेस कंसल्टंसी प्रोवाइड करते थे, तो काफी लेडीज आके मिलती थी और बोलती थी, माडम आपका प्रोफेशनल कंसल्टंसी है, हमारा बिजनेस छोटा है, विंग यू अज आप हमको क्या सपोर्ट करोगे, आप हमारे लिए क्या काम करोगे, तब सोचा कि यार कुछ तो करना चाहिए, आशिश मेरे हस्बन उन से बात की, मेरे भाई से बात की, मेहुल देशाई से, तब जाके रियलाइज हो, बोलतें कि, अब तेरा सब सॉर्टेड है, तुझे जो मकाम हासिल करना था, वो किस एक नया कुछ सोचल अक्टिविटी की क्या जरूरत है, अभी इसी पे ध्यान दो, हम बोलते हैं, अपने बारे में सोचो, अब वापिस नय से शुरुवात, वापिस आट देज और 43, 44, नहीं कुछ शुरुवात क्या जरूरत है, इसी को आगे ले जाओ, कितना भाग हो पर चलते, सीम लाइक ओ, पीपल को स्वात लिया, एक NGO बनाया, एक सोचल ऑर्गनाइजेशन बनाया और उसकी साथ काम थोड़ा आगे बढ़ाया, जैसे आगे बढ़े, बिली मी करीबन महराष्ट्रा में, 4000 से अधिक महिला है, आज इस प्लाटफॉर्म से जुड़ी है, आ कि अपनी अलग डिफिकल्टी है, हमारे साथ शेयर करते हैं, हमसे बात करते हैं, और यह पूरा फ्री ओफ कॉस्ट रन करने वाला प्लाटफॉर्म है, आज मुझे खुशी होती है, कि यह मंच पे जो स्टॉक ने बुलाया, आप लोगों तक यह काम पहुचाया, और इतने स तरी कों सारे गुबर्मेंट ओफिसेस आज हमसे जूडे हैं, करीबन मोर दन six ministries आज हमसे connected है, इन महिलाओ को support system देने के लिए, फिर skill ministry हो, MSMA ministry हो, handicraft ministry हो, Ministry of food processing हो, agricultural ministry हो, तो यह बस शुरुवात है कि हम कब पहली पहल करते हैं, बस अपने काम करने की देरी है, अगर आपका intention clear है आपकी सोच clear है आपका तरीका सही है ना सारे लोग आपके साथ जुड़ जाएंगे और हम आगे बढ़ पाएंगे अगर आप अपने business को आगे बढ़ाना चाहते हो तो मेरा ये एक मानना है कि आज अपना government small businesses को support करने के लिए बहुत सारी चीज़ लेकर आता है अगर हम businessmen है तो वो सारी चीज़े सीखना हमारा काम है उन सब चीज़ों को जानना हमारे business के लिए कौन सी सही है उसका उपयोग करके लेना ये हमारा काम है तो नई-नई चीज़ों की तरफ ध्यान दे नई-नई चीज़े सीखे उन सभी महिलाओं को मैं आज ये बताना चाहती हूँ कि अगर आप अपने उनर को निखारना चाहते हो उसको business बनाना चाहते हो फिर वो चाहे कोई भी हो चोटा हो बड़ा हो अपनी पढ़ाई को business में बदलना चाहते हो तो जरूर से ये जो के माध्यम से आप हमसे जुड़े आप comments में डालिए कि आप क्या करना चाहते हैं आपको क्या दिक्कते आ रही है free of cost हम ये आपकी सारी difficulties को दूर करने की कोशिश करेंगे आपको hand holding देंगे यहां पर मैं कहना चाहूंगी कि एक बहुत अच्छा संतकबीर का दोहा है कि बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़ खजूर पंथन को चाया नहीं पल लगत अति दूर तो मेरी तो मेरा अपना चड़ा उतार है मेरे अपने चालेंजस थे उन सब को दूर करके हम आगे तो आए आगे आये तो पता चला कि मेरे जैसी और किती सारी ladies है, कितनी सारी महिलाए है, जो कुछ सपना लेके आगे बढ़ना चाहती है, जो कुछ को साबित करना चाहती है, जो कुछ अलग करना चाहती है, तो अगर हम अपना करते हुए उनको भी अगर हाथ दे पाए, तो क्या बुरी बात है, अगर हम उनके लिए कुछ भी जरूरत का एक भी चीज, उनकी एक भी डिफिकल्टी सॉल कर पाए, तो उनके लिए वो माध्यम बनेंगे आगे बढ़ने का, और वो मैं अकेली नहीं, पर पूरा स्री उद्यमी फाउंडेशन के टीम आज वो ये काम कर किसी से पूछा गया, वुमन एंपावर्मेंट क्या है, किसी ने बोला, अपने पैरों पर खड़ा होना, तो किसी ने कहा, खुद के फैसले खुद से लेना, जिसका एक ही मतलब है, फाइनाशली इंडिपेंडेंडेंट होना, ये मैसेज उन सभी महिलाओं के लिए है, जो और फैनाशल चुनोतियों के बाद भी, अपने लिए, अपने परिवार के लिए, अपने बच्चों के लिए, कुछ ना कुछ करना चाहती हैं, अगर आप चाहती हैं, तो सब कुछ संभव है, पर जरुरत है, तो सिर्फ आपके जुनून की, आपके डिसिजन की, और जोश क हमें पता है, हम काबिल हैं, पर घरेलू काम और पारिवारिक जिम्मिदारियों ने हमें इतना जकड़ा हुआ है, कि खुद के सपने पूरे करने का कभी मौका ही नहीं मिला, तो आईए, अपने हालातों को हरा कर जुड़ते हैं, जो स्टॉक्स जॉप्स फर वुमिन कोर्स क के साथ, ये कोर्स उन सभी काबिल औरतों के लिए है, जो धर पर बैट कर काम करना चाहती है, और महीने के महीने एक income earn करना चाहती है, financially independent बनने के लिए, अब खुद को रोकने का नहीं, बलकि आगे बढ़ने का समय है, पर कैसे, ये जानने के लिए नीचे दिये गए लिंक पर क्लिक करें